हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे bhune hue chane ke ladoo. ये लड्डू खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें 1 कप bhune hue chane डालेंगे और जार का ढक्कन लगाकर इसको पीस लेंगे। ध्यान रखें कि इसको हमें बिल्कुल बारीक नहीं पीसना, थोड़ा सा दरदरा रखेंगे जिससे कि लड्डुओं का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, पीसने के बाद इस मिक्सचर का टेक्सचर बिल्कुल इस तरह का होना चाहिए, ना ही ज़्यादा बारीक और ना ही ज़्यादा मोटा। अब ये मिक्सचर लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम अपना नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। अब हम एक पैन या फिर एक कढ़ाई लेंगे और इसमें आधा कप Desi ghee डालेंगे। जितने हमने चने यूज़ किए हैं बिल्कुल उसका आधा हम घी यूज़ करेंगे और गैस का फ्लेम ऑन करते हुए इस घी को अच्छे से गर्म करेंगे। घी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपना तैयार किया हुआ मिक्सचर डालेंगे। अब इसको हम 3 से 4 मिनट तक लगातार हिलाते हुए घी रोस्ट करेंगे। इसको पकाते हुए हमें 5 मिनट का समय हो चुका है और आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे। मिक्सचर अब हल्का गर्म है। अब हम इसमें आधा कप पिसी हुई चीनी डालेंगे और फ्लेवर के लिए इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डालेंगे और अपने हाथों से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। चीनी अब अच्छे से मिक्स हो चुकी है। ये मिक्सचर कुछ इस तरह का होना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर हम अपने हाथों से इसको बांधें तो ये बंधना चाहिए। अगर इस टाइम पर आपको ये मिक्सचर थोड़ा सा बिखरा सा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर दीजिए। अब हम इस मिक्सचर का थोड़ा सा पोर्शन अपने हाथों में लेंगे और इसको लड्डू की शेप देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पहला लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि ये लड्डू कितना परफेक्ट बना है। इसको और भी ज़्यादा सुंदर लुक देने के लिए हम इस पर एक कटा हुआ बादाम लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस पर बादाम लगाने से इसकी लुक और भी ज़्यादा सुंदर हो चुकी है। इसी तरीके से हम सारे ही लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे।